Hey guys, welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ वो है मिक्स वेज की रेसिपी। ये देखिए, mix vegetable sabji है। ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है, पौष्टिक होती है, ज़रूर खाना चाहिए। हफ्ते में एक बार ज़रूर बना के खाना चाहिए। जो भी सब्जियां हैं इसमें वो अवेलेबल होती हैं सबके घर में। तो अगर बच्चे भी नहीं खाते हैं, अगर आनाकानी करते हैं कि मुझे ये सब्ज़ी नहीं खाना है, तो इस तरीके से आप बना के उनको दे सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि किस तरीके से बनाई हुई है। अगर मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करिएगा ताकि मेरी आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिक्स वेज बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिए हैं ये पत्ता गोभी, जिनको मैंने रफली चॉप कर लिया है, ये देखिए। और नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया है कैप्सिकम, शिमला मिर्च, इसको भी लंबे लंबे पीसेस में कट कर लिया है। नेक्स्ट यहाँ पे है फूल गोभी, तो कली फ्लावर है जिसको बोलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे गाजर है, इसको भी लंबा लंबा काट के लिया है। नेक्स्ट लौकी है यहाँ पे, लौकी ज़्यादातर लोग खाते नहीं हैं तो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने लिए हैं बीन्स, इनको भी छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। और नेक्स्ट यहाँ पे है मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, इसको भी काट लिया है छोटे छोटे टुकड़ों में। आप प्यूरी भी ऐड कर सकते हैं इसमें। नेक्स्ट यहाँ पे मीडियम साइज़ का प्याज, जो कि ऐसे लंबे लंबे साइज़ में कट किया है मैंने। नेक्स्ट यहाँ पे पनीर के क्यूब्स हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डाल सकते हैं, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अदरक है, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्च। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप हरी मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। और लहसुन में भी इन सब का मैं पीस लूँगी इन सभी को। और ये सभी चीज़ें आज मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। मिक्स वेज फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे ऑयल लिया है, ये रिफाइंड ऑयल है। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने हींग ली है, दो तेज पत्ता लिया है, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं, और एक चम्मच जीरा है। तो इन सभी चीज़ों को यूज़ करके मैं सब्ज़ी में फ्राई करूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो यहाँ पे मैंने जो ये सारे वेजिटेबल लिए हैं उनको मैं वन बाय वन एक एक करके मैं कढ़ाई में सेक लूँगी और इनका स्वाद बहुत अच्छा आता है, सेक लेते हैं पहले। तो चलिए सेक लेते हैं इनको। तो गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है। कढ़ाई गर्म हो चुकी है, अब मैं इसमें एक चम्मच ऑयल डालूँगी। उसके बाद जो मैंने वेजिटेबल ली थी तो मैं उनको एक एक करके सेक लूँगी। तो यहाँ पे जो मैंने वेजिटेबल ली है तो सबसे पहले मैं यहाँ पे शिमला मिर्च को सेक लूँगी। थोड़ा सा इसमें एक चम्मच ऑयल डाल के ही सेकना है, ज़्यादा तेल हम यूज़ नहीं करेंगे। तो इसको हम मीडियम फ्लेम पे ही हल्का हल्का सा सेक लेंगे।
तो यहाँ पे मैं इसको ढक्कन से ढक के एक से दो मिनट के लिए अच्छा से भाप में इसको पका लूँगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ये जो पत्ता गोभी लिया था उसको भी मैं थोड़ा थोड़ा सा सेक लूँगी। एक चम्मच ऑयल डाल के ही मैं इसको सेकूँगी। एक से दो मिनट में ही ये सिक जाएगा तो इसको मैं ढक्कन से ढक देती हूँ और एक से दो मिनट के लिए मैं इसको भाप में पका लेती हूँ। तो ये देखिए सारी सब्जियों को मैंने अच्छे से एक एक करके सेक लिया है। ज़्यादा तेल में नहीं सेकना है, कम ही तेल यूज़ करके हम सेकेंगे इसमें। तो सारी सब्जियां हमारी सिक चुकी हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बाकी की तैयारी हम शुरू करते हैं, सब्जी बना लेते हैं। तो अगेन मैंने उसी कढ़ाई को गैस पर रखा है और इसमें एक चम्मच ऑयल डालूँगी। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाता है तो मैं इसमें सबसे पहले जीरा ऐड करूँगी। तो ऑयल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें ये एक चम्मच जो जीरा लिया था उसको ऐड करूँगी। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे तेज पत्ते लिए थे उनको डालूँगी और साथ ही मैं ये जो हींग ली थी मैंने उसको भी डाल दूँगी। जीरा को हल्का सा गोल्डन ब्राउन हम कर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और गोल्डन ब्राउन हो जाने तक इसको सेक लेंगे। तो गोल्डन ब्राउन ये देखिए हो चुका है। अब मैं इसमें जो अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का जो पेस्ट रेडी किया था उसको ऐड करूँगी और अच्छे से इसको मिक्स कर दूँगी और इसको भी हम एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छे से भून चुका है। अब मैं इसमें जो प्याज काट के रखे हुए थे उनको ऐड करूँगी और अच्छे से मिक्स कर दूँगी और इसको भी हम अच्छे से मिक्स करके और गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको भून लेंगे। तो इसको हम ढक्कन से ढक देते हैं और एक से दो मिनट तक गोल्डन ब्राउन होने तक हम अच्छे से इसको भून लेते हैं ताकि प्याज का कच्चापन निकल जाए। तो ये देखिए एक से दो मिनट हो चुके हैं और प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, ये आप देख सकते हैं। अब नेक्स्ट मैं यहाँ पे जो टमाटर चॉप करके रखे हुए थे उनको डाल दूँगी और साथ ही में मैं यहाँ पे नमक ऐड करूँगी। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो आधा चम्मच नमक लिया था उसको ऐड कर दूँगी और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। नमक से टमाटर जल्दी गल जाएंगे तो इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इसको भी हम एक ढक्कन से ढक देते हैं और एक से दो मिनट तक के लिए हम अच्छे से टमाटर और प्याज दोबारा से भून लेते हैं।
ये देखिए, एक से दो मिनट हो चुके हैं और टमाटर भी बढ़िया तरीके से गल चुके हैं और प्याज में अच्छे से मिल गए हैं और भुन चुके हैं। तो अब मैं यहाँ पे मसाले ऐड करूँगी। तो यहाँ पे मैं डालूँगी एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच ये धनिया पाउडर ऐड करूँगी और आधा चम्मच मैं यहाँ पर गरम मसाला ऐड करूँगी। गरम मसाला आप डालना है तो डाल सकते हैं, वरना स्किप कर सकते हैं। और इन सभी को भी मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मसाला भी अच्छे से भुन जाना चाहिए। तो मसाला को भी हम अच्छे से ढक के एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे। तो ये देखिए, एक से दो मिनट हो चुके हैं। वाह, मसाला बहुत अच्छी तरह से ये भुन चुका है। ये देखिए, तो अब हमने जो यहाँ पे फ्राई की हुई सब्जियाँ रखी थी, उन सारी सब्जियों को हम इसमें मिक्स कर देंगे। तो सारी सब्जियाँ मैंने यहाँ पे मिक्स कर दी हैं। अब सारी सब्जियों को और मसालों को हम अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। मसाला अच्छे से इसमें सब्जियों में मिल जाना चाहिए। तो ये देखिए, सब्जियों को और मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसको ढक्कन से ढक दो, ढक देती हूँ और एक से दो मिनट के लिए अच्छे से इसको भाप में पकने देते हैं ताकि मसाले की खुशबू भी सब्जियों में अच्छे से आ जाए। तो एक से दो मिनट हो चुके हैं, हम देख लेते हैं सब्जी। ये देखिए, बहुत बढ़िया तरीके से ये सब्जी पक चुकी है। हम इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और अब मैं यहाँ पे नेक्स्ट स्वाद और बढ़ाने के लिए मैं यहाँ पे एक चम्मच कसूरी मेथी डालूँगी। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और टेस्ट में भी बहुत बढ़िया लगता है। इसका स्वाद ही बहुत मस्त आता है, अलग ही स्वाद लगता है। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक मिनट के लिए हम इसको और पका लेंगे। तो ये देखिए, सब्जी बहुत बढ़िया तरीके से बन चुकी है। अब हम इसको एक सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ये देखिए, एक बाउल में मैंने सारी सब्जी निकाल ली है। तो मिक्स वेज हमारा एकदम तैयार है, जो कि बहुत हेल्दी है, पौष्टिक है और सभी को हफ्ते में एक बार ये ज़रूर ट्राई करना चाहिए, ज़रूर खाना चाहिए। बच्चों को तो स्पेशली ये देना चाहिए। तो ये देखिए, सब्जी एकदम रेडी है मिक्स वेज की। आप रोटी, पराठे, पूरी के साथ ज़रूर इसको खा सकते हैं। तो आप घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करें।
सो गाइस, अगर मेरी ये भी मिक्स वेज की सब्ज़ी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करें ताकि मेरी आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर कोई एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।